हेलो दोस्तों, पावर ऑफ books पे आने के लिए धन्यवाद। आपसे हमने एक ऐसा SECRET शेयर करने वाले हैं जिसकी जानकारी बहुत कम लोगों को होती है और जो लोग इस SECRET के बारे में जानते हैं वे लोग इस दुनिया के ग्रेट लोगों में शामिल हैं। एग्जाम्पल के लिए न्यूटन, लिंकन, एडिसन जैसे लोग। Rhonda Byrne की बुक thesecret हम सबको इसी SECRET के बारे में बताती है जिसका यूज करके आप भी बड़े-बड़े काम कर सकते हैं। इस बुक में ऑथर ने दुनिया भर के thesecret को समझाने वाले 50 पावर ऑफ books के थ्रू से जानने वाले, बस कंडीशन ये है कि इसे समझने के लिए आपको हमारे साथ वीडियो में लास्ट तक रहना पड़ेगा। आपको जो चाहिए वो सब मिलेगा, भले ही वो कितना भी बड़ा क्यों ना हो। ह्यूमन हिस्ट्री में बहुत से ऐसे लीडर हुए हैं जो इस SECRET को जानते हैं, जो पावर को अपने पास रखने के लिए इस SECRET को किसी व्यक्ति के साथ शेयर नहीं करते। इस SECRET के थ्रू कई लोगों की लाइफ मिरेकल मतलब चमत्कार भी हुए हैं, चाहे वो पैसे की बात हो या रिलेशनशिप की या हेल्थ की। ये SECRET हमारी लाइफ के सभी एरियाज में काम करती है और ये SECRET है lowofattraction यानी आकर्षण का सिद्धांत। दुनिया के बाकी लॉज की तरह lowofattraction भी एक विजुअल लॉ है। ये कभी भी फेल नहीं होता। ये लॉ कहता है कि लाइक अट्रैक्ट लाइक, मतलब आप जब भी किसी चीज के बारे में सोचते हैं तब आप उसी तरह के सिमिलर थॉट्स को अट्रैक्ट करते हो। इसीलिए आपने देखा होगा कि एक सैड पर्सन और भी ज्यादा सैड होने लगता है और एक हैप्पी पर्सन और भी ज्यादा हैप्पी होने लगता है। हमारे थॉट्स मैग्नेटिक की तरह होते हैं। हम जो भी सोचेंगे वही चीज हमारे साथ होगी। हमारे थॉट्स के एक फ्रीक्वेंसी होती है। जब आप कुछ सोचते हैं तब आपके थॉट्स इस यूनिवर्स में जाते हैं और वे आपके जैसे उन चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं जो आपकी फ्रीक्वेंसी से मैच करते हैं, यानी कि मिलते हैं। जो भी हमारे इस थॉट्स के जरिए इस यूनिवर्स में जाता है और ज़्यादा सिमिलर चीज़ें के साथ और भी ज़्यादा पावरफुल होकर अपने सोर्स तक लौट आता है, यानी कि वो और भी ज़्यादा पावरफुल होकर आपके पास लौट आता है। इमेजिन के लिए आप एक ऐसी टेलीविज़न के टावर की तरह हो जो अपने थॉट्स की फ्रीक्वेंसी को छोड़ता है, और अगर आप अपने लाइफ में कुछ बदलना चाहते हो तो आपको अपने थॉट्स के जरिए ह्यूमन टावर से निकलने वाले ह्यूमन फ्रीक्वेंसी को बदलना होगा और आपके अभी के थॉट्स आपकी आने वाली लाइफ डिसाइड करने वाले हैं। इसलिए आप जो भी चीज़ें सबसे ज़्यादा सोचते हो या जिस चीज़ पर सबसे ज़्यादा फोकस किया है, फ्यूचर में वही आपकी लाइफ होने वाली है। कम शब्दों में कहें तो आपके थॉट्स ने फ्यूचर की रियलिटी बनने वाले हैं। lowofattraction एक नेचुरल लॉ है। ये किसी के साथ भेदभाव नहीं करता और ये हमेशा सही होता है। इसलिए आपकी लाइफ में जो भी अच्छा या बुरा हो रहा है उसे आपने खुद अट्रैक्ट किया है। बस आपको इस SECRET के बारे में पता नहीं था।
और इस तरह आप जाने अनजाने में अपनी लाइफ में हो रही चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं। और इतना सुनने के बाद आप खुद के थॉट्स को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, लेकिन आप ऐसा नहीं कर सकते। इसके बदले आपको अपने इमोशन और फीलिंग को कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि एक ही साथ बुरा फील करना आपके माइंड में अच्छे थॉट्स ही आना इम्पॉसिबल है। आपके थॉट्स आपकी फ्रीक्वेंसी डिसाइड करते हैं, आपकी फीलिंग आपके थॉट्स को कंट्रोल करती है। तो जब आप बुरा फील करते हैं तो आप ज़्यादा बुरी चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं, और जब आप अच्छा फील करते हो तो आप और भी ज़्यादा अच्छी चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं। ऑथर के अनुसार हम thesecret के सीक्रेट की मदद से हम अपनी फीलिंग को कंट्रोल कर सकते हैं, जैसे कि अच्छी अच्छी यादें, अच्छा माहौल, अच्छा सा संगीत। अपनी फीलिंग को चुटकियों में बदलकर अपनी फ्रीक्वेंसी को सेट कर सकते हैं। अलादीन के जिन की तरह हम जो भी सोचते हैं ये तुरंत कहता है कि आपकी इच्छा जरूर पूरी होगी, मतलब योर विश इज माय कमांड। और उसे लगता है हम जो भी सोचते हैं वो सब आपको चाहिए और इसमें आपकी हेल्प करता है। क्रिएटिव प्रोसेस ये तीन स्टेप में काम करता है। फर्स्ट, आस्क, बिलीव और रिसीव। आस्क का मतलब है आपको जो चाहिए उसके बारे में आपका माइंडसेट क्लियर होना चाहिए। बिलीव का मतलब है आपको ऐसे बिहेव करना है जैसे कि वो चीज़ आपके पास ही है, जैसे वो आपको मिल चुकी है। रिसीव, रिसीव का मतलब है आपको उस चीज़ के मिलने पर जो फील होगा वही आपको फील करना है। जैसे ऑथर आपको कहती हैं, जिसे आपको वेट लूज करना चाहते हो तो आपको वेट लूज करने पर नहीं बल्कि आपको परफेक्ट वेट पर फोकस करना चाहिए। आपका परफेक्ट वेट होने पर आप जो फील करेंगे वो आपको अभी फील करना है और तब आपको अपने परफेक्ट वेट को हासिल कर पाएंगे। अब क्रिएटिव प्रोसेस की शुरुआत आप किसी भी छोटी विशेष को पूरी करने से कर सकते हैं। आपके पास जो भी अच्छी चीज़ें हैं आपको उसके लिए थैंकफुल होना चाहिए। ऐसा करने से अपनी लाइफ में और अच्छी चीज़ें आने लगेंगी। ऑथर कहती हैं gratitude एक पावरफुल प्रोसेस है जिससे आपके पॉजिटिव एनर्जी इंक्रीज होती है। ऐसे में एक स्टेप और आगे ले जाएं, आपको जो चाहिए उसके लिए भी थैंकफुल हो सकते हैं, क्योंकि क्रिएटिव प्रोसेस से आप ये फील कर रहे हो कि वो पहले से ही आपके पास है। ऐसा कर लेने से आप यूनिवर्स में और भी ज़्यादा पावरफुल सिग्नल सेंड करते हो। थैंकफुल होने के अलावा आप उन चीज़ों को विजुलाइज भी करना आना चाहिए, लेकिन आप उसे इमेजिन से नहीं, बल्कि उस चीज़ को एक वीडियो के रूप में विजुलाइज कीजिए, क्योंकि हमारा दिमाग किसी चीज़ को विजुलाइज के थ्रू ही देखता है और बिल्कुल वही थॉट्स जनरेट करता है, जैसे कि वो चीज़ सच में आपके पास है, तब आपका जिन आपकी विशेष को ज़रूर पूरी करता है। तो दोस्तों, thesecret का पहला पार्ट यहीं पे ख़त्म होता है। इसके दूसरे और लास्ट पार्ट में thesecret के प्रिंसिपल को प्रैक्टिकल वे में अप्लाई करना सीखेंगे, जैसे कि मनी के लिए और हेल्थ के लिए। Thank you.